Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Pire and this video में हम पढ़ने चारे हैं General Stores के बारे में Ma'am क्या है ये? तो बिटा, अगर आपने वो Bifurcation देखी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि हम Retailers को दो पाथ में Divide करते हैं, Fix Shop Retailership में and Itinerant Retailership में So, उस ताइम पे हमने कुछ examples देखे थे उसके जिसमें हमने hawkers, peddlers देखा था Itinerant में और ऐसे ही Special Stores, General Stores, Speciality Stores ये सब examples देखे थे Fix Shop में So, यहां से हम वो सारे examples पढ़ने वाले हैं, यहां से हम Fix Shop Retailership के हर एक टाइप के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें First है हमारा General Stores नहीं मिलेगी तो General Store का ऐसा बोला जाता है कि यहां पे आपको Grocery Items भी मिल जाएंगे Pen, Pencil, Stationery Items भी छोती हैं वो भी मिल जाती हैं Dairy Products भी मिल जाते हैं तो Combination of Products आपको इस Particular Store में देखने को मिलेंगे It says, These stores deal in items of daily use like groceries, confectioneries, stationery, soft rings, etc. मैं यह दो-तीन example आपको पहले भी दे चुकी हूँ क्या बोलना चाह रहे हैं? यह बोलना चाह रहे हैं ऐसी General Stores में General Stores में General मतलब क्या? जिसमें बहुत सारे अलग-अलग प्रकार की चीज़े हूँ उन सब stores में आपको यह सब आइटम देखने को मिल सकती है They have a large variety in each line of product यह बोलते हैं कि अगर मालो इन्होंने cold ring रखी हुई है तो यह सिर्फ Coca-Cola नहीं रखेंगे यह cold ring रखेंगे तो यह Coca-Cola भी रखेंगे Thumbs Up भी रखेंगे यह आपको marinda भी देंगे यह आपको limka भी दे सकते हैं तो इनके पास एक ही product की बहुत अलग अलग तरहें की variety होती है जो customer की need होगी जो customer की demand होगी उसकी according उसे supply कर दी जाएगी They are not supplying सर्फ एक ही product Very clear, ठीक है They are not even supplying एक ही product की एक ही variety यह एक product की भी 10 variety आपको offer करते हैं जिसमें से आप अपनी मनपसंद की variety चूज कर लेते हैं Then it says They provide free home delivery, credit facility and other services to their regular customers Okay, this thing is very necessary आप first time किसी shop पे जा रहे हैं आपके residential area में थे लेकिन you are going there for the first time उस दुकानदार ने आपको कभी देखा नहीं है और आप उसके पास जाके बोलते हैं Credit दे दे तो वो आपको नहीं देगा ये साब facility वो किसको offer करेंगे सिर्फ उनके regular customer को करेंगे या फिर आप बोलते हो आप 10 रुपे का कुरकुरे का packet मंगवाना साथ हैं और आप phone करते हो घर से कि यार मेरे घर पे ना home delivery कर दो 10 रुपे के कुरकुरे के packet करेंगे नहीं की जाएगी तभी वो आपको goods pre-off को मतलब घर पे डिलिवर करेंगे सो आपको उनका regular customer बनना पड़ेगा तब आपको special treatments मिलेंगे कुछ treatments कुछ assistance ऐसे होते हैं जो सबको दी जाती हैं लेकिन कुछ assistance सिर्फ और सिर्फ regular customers को दी जाती है तो अगर आप वहां से हर बार खरीते हैं तो they'll be offering you this thing और अगर आप वहां से एक certain amount के products खरीते हैं तभी वो आपको free delivery भी देते हैं They create personal relationship with the customers and keep them happy and satisfied Okay क्योंकि आपके इलाके में ही वसे होते हैं तो कहीं न कहीं आपका रोज मिलना होता है अब market में आप जाते हैं कभी कभार जाते हैं दस दुकानों पे गूमते हैं हर किसी से आपका इतना वो नहीं होता लें दिन और हर बार जाएंगे हर बार खरीदेंगे ऐसा भी कमपर्शन नहीं है लेकिन क्योंकि आपके रेसिदेंशनल एरिया में ही है जिसमें आपको रोज कुछ ना कुछ समाल लेने की जरूरत पढ़ सकती है तो आपकी इससे बातचीत भी होगी तो यह वो शॉप कीपर होते हैं जो आपके साथ परसनल टच में रहते हैं और आपको साटिस्फाइ करने की कोशिश करते हैं आपकी जो भी डेमांड्स हैं उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं आपको खुश रखने की कोशिश करते हैं और आपको साटिस्फाइ करते हैं General stores located in posh areas also keep popular brand of products यह बोलते है posh areas के general stores होते है नाम यह कौन सा area होता है तो posh area वो area consider किया जाता है जो बहुत ही premium होता है जहाँ पे अच्छी gentry रहती है मतला माली जो sophisticated लोग रहते है decent environment maintained रहता है उस area को बोलते है posh area वो area हर जगे से पास होता है और prime location पे based होता है ना सिर्फ location matter करती है बलकि type of people वहाँ पे कौन रह रहे हैं वो भी चीज matter करती है तो यह सारी चीजे एक area को posh area बनाती है और यह बोलते है posh area में generally आपको branded products भी देखने को मिल जाते हैं तो ऐसा नहीं है general store में हमाईशा आपको 10 रुपे 20 रुपे की चीज़ ही देखने को मिलेगी sometimes you will get branded products also so क्या है ये general stores में हमने क्या क्या पढ़ा ऐसे stores आपके residential area में located होते हैं उनके बारे में बात की जा रही है फिर हमने इसके कुछ characteristics देखे features देखे जिसमें हमने पढ़ा कि daily use की items से लेके हर्चीज आपको यहाँ पर available मिल जाती है generally आपको variety भी देखने को मिल जाती है और बहुत सारी special assistance भी मिलती है trading के अलावा so ये था हमारा general stores which was first example of fixed stock retailer I hope आपको समर्ज में आया होगा अगर कोई भी doubt है तो आप comment section में पूछ सकते हैं और अगर आपको notes शहिए तो आप magnetbrains.com पर जाके notes भी ले सकते हैं that's our official website जिसका link you'll get in the description box thank you so much for watching